हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का food from my kitchen में। तो आज हम बनाएँगे मूली के पत्तों की ये रेसिपी जो खाने में बहुत स्वादिष्ट होती है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको मेरी वीडियो पूरी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। तो चलिए हम इसे बनाते हैं। तो मूली के पत्तों की रेसिपी बनाने के लिए मैंने मूली के पत्ते ले लिए हैं। तो इसे मैंने धो लिया है और पत्तों की जो नीचे डंटी होती है ना, उसे मैंने काट के थोड़ा अलग कर लिया है। तो इस तरह से मैंने धो लिया है। ये देखिए मेरे पत्ते जो भी थे मैंने लेके और इसे अच्छे से धो के बस अब मैं इसे क्या करूँगी ना, काटूँगी तो वो मैं दिखाऊँगी। अभी मैं इसमें क्या-क्या मसाले चाहिए वो दिखाती हूँ। तो ये मैंने ले लिए प्याज, ये मैंने ले लिया टमाटर, ये स्वाद अनुसार नमक, ये हरी मिर्च, दो हरी मिर्च को मैंने बारीक काट के लिया है, ये मैंने panchphorana ले लिया है और ये मैंने ले लिया जीरा गुल की धनिया का पाउडर और थोड़ी सी चुटकी भर हल्दी पाउडर और ये मैंने ना दस बारह लहसुन की कलियों को ऐसे बारीक काट के ले लिया। और ये ले लिया मैंने मूली और आलू के ऐसे छोटे-छोटे टुकड़े करके ले लिए हैं। तो ये देखिए मैंने ऐसे छोटे-छोटे टुकड़े करके और ले लिए हैं। थोड़े से एक छोटे से आकार का आलू लिया मैंने और एक पतली सी छोटी सी मूली। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें ज़्यादा मसालों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये मैंने मूली के पत्तों को बारीक काट लिया। आप भी इसी तरह से बारीक काटें, आप जितना बारीक काटेंगे वो उतना अच्छा बनेगा। तो ले लिया, अब चलिए हम इसे बनाते हैं। तो मेरा कढ़ाई गर्म हो रहा है तो मैं इसे इसमें अब तेल डालूँगी। तो मैंने सरसों तेल का यूज़ किया है। अगर आप जो भी तेल से आप खाना बनाते हो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। और इस रेसिपी में ज़्यादा मसाले की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो हमारी हेल्थ के लिए वो बहुत अच्छी होती है। तो मेरा तेल गर्म हो गया, मैं इसमें panchphorana डालूँगी। तो ये मैंने panchphorana ले लिया। panchphorana से ना इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है और इसका स्वाद भी बहुत बढ़ जाता है। तो ये मैंने प्याज ले लिया, अब मैं इसे क्या करूँगी, भूनूँगी। प्याज को मैं गोल्डन ब्राउन होने तक भूनूँगी। तो ये देखिए मैं भून रही हूँ। मूली के पत्ते हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छे होते हैं, तो आप भी ज़रूर खाएं। हरी साग सब्जियाँ खाने से हमारे जो भी हेल्थ प्रॉब्लम है, जो भी विटामिन्स की कमी है वो पूरी होती है ना, तो आप इसे ज़रूर बनाएं। तो मैं इसे गोल्डन ब्राउन होने तक भूनूंगी। थोड़ी देर भून के फिर मैं इसमें लहसुन की जो कलियाँ मैंने बारीक काटी थी ना वो डालूँगी। तो देखिए मेरा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब मैं लहसुन की कलियाँ जो बारीक कटी हुई वो डालूँगी। इस रेसिपी में ये लहसुन स्किप ना करें, इससे इसका फ्लेवर और टेस्ट दोनों बहुत अच्छा आता है। तो मैंने ये लहसुन की कलियों को लेके इसे डाल के थोड़ा भून लूँगी। मैं तेल में लहसुन की कलियाँ मैंने इसलिए नहीं डाला पहले क्योंकि वो जल जाती है, तो मैंने इसलिए बाद में डाला। आप भी ऐसे ही बनाएं तो इसका टेस्ट देखना आप ज़्यादा अच्छा आएगा। ये मैंने इस वक्त मूली और आलू को डाल दिया है। मैं इसे एक बार चला लूँगी अच्छे से दो तीन बार और फिर मूली के पत्ते जो बारीक कटे हुए थे ना उसको डालूँगी।
तो ये मैंने चला के छोड़ दिया। अब मैंने थोड़ा सा वो जो मूली का पत्ता है वो लेके और इसमें डालूँगी सारे पत्तों को। तो ये मैंने सारे पत्ते इसमें डाल दिए हैं। तो इसे एक बार मैं मिक्स कर लूँगी अच्छे से। इस तरह से आप भी इसे मिक्स कर लें। और मैं इस टाइम पे इसमें थोड़ा नमक और जो मैंने हरी मिर्च कटी हुई ली थी बारीक, वो हरी मिर्च आप कम ज़्यादा कर सकते हो। अगर तीखा ज़्यादा खाते हो तो बढ़ा सकते हो, कम खाते हो तो फिर कम ले सकते हैं। तो मैं इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर दूँगी। तो मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। अभी मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूँगी। पानी डालने की ज़रूरत इसलिए है क्योंकि मैंने मूली और आलू डाला। अगर आप इस पत्ती को बिना मूली और आलू के बना रहे हैं तो आपको पानी डालने की ज़रूरत नहीं है और वो बहुत जल्दी बन जाएगी। पर मूली और आलू पके इसके लिए मैंने थोड़ा पानी लिया है, क्योंकि जो हमारे मूली के पत्ते वो तो जल्दी पक जाएगी और मूली और आलू कच्चे रह जाएँगे ना, तो इसके लिए मैंने थोड़ा पानी लिया है और मैं इसे पंद्रह मिनट तक कवर करूँगी। तो मैंने पंद्रह मिनट के लिए इसको ढका है। पंद्रह मिनट के बाद मैं इसे चेक करूँगी। तो देखिए पंद्रह मिनट के बाद ये कुछ ऐसा दिख रहा है, थोड़ा-थोड़ा पानी जो उसमें से आया है बाहर और हमारे साग मूली आलू थोड़े पक गए हैं। तो इस स्टेज पे मैं थोड़ी हल्दी, थोड़ा सा ये जीरा गोल की धनिया का पाउडर और मैं थोड़ा टमाटर जो मैंने लिया था ना, एक medium साइज का टमाटर मैंने लिया था बारीक काट के, वो डाल दिया। अब मैं इसे एक बार अच्छे से मिक्स करूँगी। तो मैंने मिक्स कर दिया है अच्छे से। अब मैं इसे ढक के दस मिनट पकाऊँगी ताकि इसका पानी सूख जाए। ये रेसिपी सूखी हुई अच्छी लगती है, पानी वाली अच्छी नहीं लगती है। तो आप जैसे मैं बता रही हूँ वैसे बना के एक बार ट्राई कीजिए, आपको ज़रूर पसंद आएगी। ये देखिए ये पानी सूख चुका है। तो मैं इसे अभी पाँच मिनट चला चला के भूनूंगी। आप इसे लो medium फ्लेम पर ही पकाएं, हाई फ्लेम पर ना पकाएं, नहीं तो रेसिपी है जो वो जल जाएगी। तो इसके लिए आप इसे लो medium फ्लेम पर पकाएं। तो मैं इसे चला चला के पाँच मिनट भूनूंगी। मेरा ये मूली के पत्तों का सब्जी रेडी है। तो मैं अभी आपको इसे सर्व करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए मैं इसे सर्व करके दिखा रही हूँ। ये पूरा पानी सूख गया और खाने में इतनी स्वादिष्ट है। आप इसे चावल के साथ खाएं, आप इसे रोटी के साथ खाएं, ये बहुत अच्छी लगती है। तो मैं इसे आपको पास से भी दिखाऊंगी कि ये कैसी लग रही है। मेरा आलू मूली भी पक गया और साग के साथ एकदम एक सार हो गया। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट सेक्शन पे कमेंट करें। कोई नई रेसिपी चाहिए तो भी मुझे कमेंट करें। Thank you for watching.